हेलो फ्रेंड्स, welcome to सरकारी रिजल्ट अड्डा। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे ग्रामीण डाक सेवक भर्ती की। पोस्ट ऑफिस द्वारा ग्रामीण डाक सेवक के 600 पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ये नोटिफिकेशन 7 अक्टूबर 2020 को जारी किया गया है। इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी और इसका ऑफिशियल पीडीएफ आप JobSuru डॉट कॉम से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट में पिन किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पोस्ट नेम की। तो इसमें ब्रांच पोस्ट मास्टर की वैकेंसी है, असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर और डाक सेवक की वैकेंसी है। ये वैकेंसी जो है Himachal Pradesh post office circle के लिए है। इसमें वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिनको हिंदी लैंग्वेज आती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप अदर स्टेट से हैं और ये एप्लीकेशन फॉर्म भरना चाहते हैं और आपको हिंदी आती है तो आप ये एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। और अगर अलाउंस की बात करें तो ब्रांच पोस्ट मास्टर को बारह हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे तथा असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर और डाक सेवक को दस हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। ये सैलरी जो है चार घंटे के लिए है। वहीं पर पाँच घंटे के लिए ब्रांच पोस्ट मास्टर को चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये और असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर डाक सेवक को बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। सबसे पहले बात करेंगे एज लिमिट की। तो कैंडिडेट की एज जो है अठारह से चालीस साल के बीच में होनी चाहिए। आयु की गणना सात अक्टूबर 2020 से की जाएगी। वहीं पर S C S T candidate को पाँच साल की छूट दी जाएगी, ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल की छूट दी जाएगी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को दस साल की छूट दी जाएगी। अब बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो कैंडिडेट को दसवीं पास होना चाहिए। दसवीं में कैंडिडेट के पास जो है इंग्लिश लैंग्वेज जो है कंपलसरी होनी चाहिए या फिर इलेक्टिव सब्जेक्ट के रूप में होनी चाहिए। उसके साथ साथ कंपलसरी नॉलेज होनी चाहिए लोकल लैंग्वेज की। लोकल लैंग्वेज में आपको हिंदी आनी चाहिए। आप इस नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, यहाँ पर हिमाचल प्रदेश की लोकल लैंग्वेज हिंदी बताई गई है। उसके साथ साथ कैंडिडेट के पास बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए। कैंडिडेट के पास कम से कम साठ दिन का बेसिक कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये सर्टिफिकेट सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट या फिर किसी यूनिवर्सिटी बोर्ड या फिर किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट ऑर्गेनाइजेशन द्वारा इश्यू किया होना चाहिए। जिन कैंडिडेट के पास टेंथ या ट्वेल्थ में जो है कंप्यूटर एज ए सब्जेक्ट था उनको सर्टिफिकेट में छूट दी जाएगी। इसके साथ साथ साइकिलिंग की नॉलेज होनी चाहिए, यानी कि आपको साइकिल चलाना आना चाहिए। अगर आपको साइकिल चलानी नहीं आती है और आपको स्कूटर या फिर मोटरसाइकिल चलाना आता है तो इसको जो है साइकिलिंग में माना जाएगा। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फीस की। तो unreserved OBC, EWS male candidate तथा ट्रांसमैन को सौ रुपये एप्लीकेशन फीस जमा करनी होगी। वहीं पर फीमेल कैंडिडेट और ट्रांस वुमेन को तथा एससी एसटी कैंडिडेट और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को एक भी रुपये एप्लीकेशन फीस नहीं जमा करनी होगी। अब बात करते हैं वैकेंसीज की। तो टोटल इसमें छह सौ चौंतीस वैकेंसी हैं। ईडब्ल्यूएस के लिए उनहत्तर वैकेंसी हैं, ओबीसी के लिए एक सौ सत्तर वैकेंसी है, पीडब्ल्यूडी ए के लिए चार हैं, पीडब्ल्यूडी बी के लिए दो वैकेंसी हैं, पीडब्ल्यूडी सी के लिए छः वैकेंसी हैं, पीडब्ल्यूडी डीई के लिए एक वैकेंसी है और एससी कैटेगरी के लिए पचहत्तर वैकेंसी है, एसटी के लिए चालीस वैकेंसी है और अनरिजर्व के लिए दो वैकेंसी है। जिन लोगों को फॉर्म फिल करना है, मैंने इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप उस लिंक पर क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म को भर सकते हैं। और इससे रिलेटेड अगर आप कोई जानकारी चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।